नमस्कार दोस्तों, चाचा चाची, मामा मामी, ताऊ ताई और मेरे यारों, कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों ये है कहाँ पे, ये है सिमरा डांगी पार के एम आर हॉस्पिटल के बगल में। रेट सत्रह सौ और अट्ठारह सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फीट तक का इसका रेट है। यह है यहाँ की मेन रोड, देखिए आप के एम आर हॉस्पिटल साफ साफ देख सकते हैं और मस्त रोड है ये। ये रोड आपको कहीं भी शहरों में इतनी चौड़ी रोड नहीं मिलती है, यहाँ पे मिलती है दोस्तों। देखिए दोस्तों, एक बात मान लीजिए कि शहर फैल रहा है, ज़्यादा जगह नहीं है, शहर के बीच में आप ले नहीं पाएंगे और शहर के बीच में लेने का मतलब भी नहीं है। अब शहर के थोड़ा थोड़ा दूर आप ले सकते हैं। देखिए ये बिल्डिंग है teachers training institute Ram Gulam Rai शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान, और ये मेन रोड से लगी हुई प्लॉटिंग। आप खुद देखिए कि आपको निकलते ही मेन रोड मिलेगा। वैसे तो इस इलाके में रोड की कमी नहीं है, आप इस इलाके में कहीं भी प्लॉट लेते हैं तो कहीं ना कहीं रोड के नज़दीक ही होता है, क्योंकि यहाँ पे रोड का जाल है दोस्तों। बहुत ज़्यादा ज़मीनें रोड में निकाली गई है सरकार द्वारा, सरकारी रोड यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। उसमें से ये एक सरकारी रोड जा रही है और ये सामने है प्लॉटिंग की रोड। ये देखिए सीधे रास्ता जाता है, सीधे इस तरफ रास्ता जाता है सिमरा डांगी पार की तरफ और एक उसके अपोजिट साइड सिकटौर की तरफ। ये प्लॉटिंग की ज़मीन है जहाँ पे ये गिट्टियाँ रखी हुई है दोस्तों, और यहाँ पे बहुत सारे प्लॉट बिक चुके हैं और कुछ सारे अवेलेबल भी है। यानी कि ये मानिए फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो चल रहा है यहाँ पे, कुछ बिक चुके हैं कुछ बाकी हैं। इस प्लॉटिंग का रेट बहुत ज़्यादा डाला गया है। ये देखिए सुयश आपको देखिए, यहाँ पे इंजीनियरिंग कॉलेज भी है, पीछे कोनी और पकवा बाज़ार पड़ता है, बहुत ही फेमस बाज़ार है पकवा बाज़ार, बहुत महंगी ज़मीन है यहाँ पे। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इस प्लॉटिंग का रेट अलग-अलग लोगों ने ऐसा ज़्यादा डाल के रखा है, किसी ने दो हज़ार रुपये डाला है, किसी ने उन्नीस सौ रुपये डाला है, इस तरीके के रेट डाल के रखे हैं किसी ने, और बहुत पहले डाल के रखे हैं। तो अभी अगर किसी से बोलेंगे इस प्लॉटिंग के बारे में तो इक्कीस बाईस सौ आपको ऐसे ही फेंक के बताएगा रेट, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। यहाँ पे जो मैं आपको बता रहा हूँ पचास रुपये मेरा रख के बता रहा हूँ। यहाँ पे जो घर बन रहा है ये भी रास्ता है सामने उसके, जो ये हमारे मेहनत कश मजदूर भाई काम कर रहे हैं। यहाँ पे एक जो मैडम चल रही हैं वो भी रास्ता है, और ये प्लॉटिंग का रास्ता है, यानी तीन तरफ से घिरा हुआ ये लंबा सा प्लॉट है। इस पे जो है काफ़ी हद तक बात चल रही है लोगों से, लेकिन जब तक पैसा नहीं आता तब तक इसको बिका हुआ नहीं माना जाएगा। तो आप ये देखेंगे यहाँ पे ये मतलब इस प्लॉटिंग के अंदर भी रास्ते की कोई कमी नहीं रखी गई है, चौड़ा बीस फीट का रास्ता निकाला गया है, घर बन रहा है यहाँ पे। और वैसे भी इस इलाके में जो है काफ़ी घर बन चुके हैं और किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसको काफ़ी बार टूर दे चुका हूँ, यहाँ पे काफ़ी चीज़ें बता चुका हूँ, अपने लाइव में आके भी मैं इसके बारे में बता चुका हूँ और अब मैं बताऊँगा भी। काफ़ी दिन से मैंने लाइव नहीं की है तो मैं लाइव में आके आपको बताऊँगा भी। ये इतनी बड़ी प्लॉटिंग है ये, इसमें काफ़ी कुछ खाली भी मिल जाएगा आपको। और इस इलाके में पानी नहीं लगता है, रजिस्ट्री आवासीय में होती है। जीडीए के आपके जो मैप है उसमें ये आवासीय में मार्क किया गया है। आसपास की चीज़ें बहुत धुआंधार है दोस्तों, मतलब जो बिक रही है यहाँ पे समझिए कि कोई मजबूरी होगी बिक रही है, वरना इस समय कोई नहीं बेचना चाहता आगे की सिचुएशन देखते हुए। आगे की सिचुएशन क्या, इसके एक तरफ चले आता है बंधे की तरफ। वो बंधा आ रहा है ट्रांसपोर्ट नगर की तरफ से, जहाँ पे खिरवनिया वरवनिया पथरा ये सब पड़ता है। वो बंधा चलते हुए रुस्तमपुर बड़गो को ज्वाइन कर लेता है। एक तरफ मतलब वो बंधे पे ज्वाइन हो जाता है ये रास्ता। तो वो रास्ता जो बंधा है फोर लेन बनेगा, तो फोर लेन के बहुत नज़दीक हो गया। दूसरा ये सिकटौर चौराहे से बहुत नज़दीक है। तीसरा ये इसके एक तरफ, इस एरिया के एक तरफ तालकंदला पड़ता है, वहाँ पे अलग ही प्रोजेक्ट चालू है। तो एक तरफ खोराबार इसके सोसाइटी बन रही है जीडीए की, बगल में चिड़ियाघर ढाई किलोमीटर यहाँ से पड़ेगा। तो ये एक ऐसी जगह है दोस्तों जो कि भविष्य में जाके एक बहुत बड़ा सेंटर पॉइंट बनने वाली है। देखिए मेन रोड वो रहा सामने आपके, और यहाँ पे इसका समझिए आखिरी प्लॉट की दूरी है, यानी कि आखिरी प्लॉट भी बहुत पास है मेन रोड के। तो यहाँ पे जो पूरी प्लॉटिंग आपने देखी है ये बहुत ही मस्त है। प्लॉटिंग का रेट मैंने आपको बताया सत्रह सौ से अठारह सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फीट तक। वो जब आएंगे तो अलग अलग प्लॉट का अलग अलग रेट है। आपको मस्त तरीके से रजिस्ट्री होगी, तुरंत प्लॉट ले लो। आगे क्या सोचते हो, घर बनवाने के लिए बहुत ही बेस्ट है ये घर, आराम से बनवा सकते हो, बहुत ही बजट में पड़ रही है। आप कहीं भी जाएंगे, नगर निगम में नहीं है इस समय, लेकिन नगर निगम में आएगा, ये प्रस्तावित है। बहुत ज़्यादा ये इस बार चांसेस है कि नगर निगम में ये आ, कुछ समय बाद आ जाएगा। और जब नगर निगम में आएगा दोस्तों तो मैं कोई हेल्प नहीं कर पाऊँगा, यहाँ पर रेट बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। तो आपको जितने भी एरिया दिख रहे हैं, वो पाम पैराडाइज़ की बिल्डिंग दिख रही है दूर से, थोड़ा आगे जाकर के के एम आर के सामने से एक रास्ता जाता है जो नर्सरी यानी कि पौधे जहाँ बिकते हैं वहाँ पे पहुँच जाता है। प्लॉट से सिकटौर चौराहा, तो इसी इलाके में पांडे कॉलोनी भी पड़ता है दोस्तों, ये उपधौली के पास पड़ता है। तो यहाँ से आप सीधे चल रहे हैं, सामने ये जो चौड़ी सड़क है, यहाँ से सीधे चलते हुए आप देखेंगे कि एरिया मैं आपको अच्छा खासा दिखाना चाहता हूँ। एक एरिया का टूर मैं करवा चुका हूँ, लेकिन लेटेस्ट वीडियो है ये जिसमें एरिया का टूर करवा रहा हूँ मैं। यहाँ से सीधे चलेंगे, देखिए लेफ्ट की तरफ रास्ता मुड़ रहा है, जो एरो दिख रहा है ये रास्ता मुड़ रहा है। यहाँ पे रास्तों की कोई कमी नहीं है दोस्तों, मैं फिर से बता रहा हूँ, एक जगह पहुँचने के तीन तीन रास्ते हैं दोस्तों। तो हम लोग सीधे बढ़े के एम आर हॉस्पिटल से, ये भी एक रास्ता है, ये भी सरकारी रास्ता है दोस्तों जो अभी फिर से जल्दी ही बनेगा। तो ये सरकारी रास्ता चल रहा है और हम लोग थोड़ा आगे बढ़ते हैं। ये जो आपको शेड दिख रहा है यही है नर्सरी। आगे इसमें कृषि अनुसंधान वगैरह भी लिखा हुआ है जो मैं आपको कभी फ़ोटो भेज दूंगा। तो ये नर्सरी है अच्छी खासी। रोड मैप थोड़ा सा मैं वीडियो को तेज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ से आप चलते हुए देखेंगे तो आपको पूरा जो एरिया दिखेगा वो अच्छा खासा खुला खुला एरिया दिखेगा। और जो आपको मैं बता रहा था पानी वगैरह नहीं लगता है, यहाँ पे पानी वगैरह की कोई भी उम्मीद नहीं है। यहाँ पे भी देखिए थोड़ा दूर आगे जाते ही एक और रास्ता मुड़ रहा है लेफ़्ट में, तो आपको राइट में भी मुड़ रहा था, लेफ़्ट में भी मुड़ रहा था, दोनों तरफ रास्ते मुड़ रहे थे। तो ये जो एरिया है, आप ये विश्वास रखिए कि आप जहाँ भी खड़े होंगे वहाँ पे आप जब थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो आपके एक और रास्ता मिल जाएगा। तो आपको एक ही जगह पहुँचने के कई रास्ते हो जाएंगे। हम फिर राइट में फिर रास्ता निकला, लेफ्ट में फिर। अब मैं रास्ते के बारे में क्या बताऊँ, तो आप खुद आएंगे एक बार मैं आपको विजिट करा दूंगा जैसा मैं लोगों को कराता हूँ। अब मैं आगे चल रहा हूँ तो दाहिने हाथ में आपको क्या दिख रहा है, दाहिने हाथ में ये है शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान यानी कि teachers training institute, Ram Gulam Rai शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान। बहुत फेमस है दोस्तों। यहाँ पे लैंडमार्क की तरह की यूज़ किया जाता है। यहाँ पे वेयर हाउस भी है, जैसे पहले पीछे गुजरा था आपको शायद आगे आ रहा है जो आपको मैं दिखाऊंगा।
तो यहाँ पे आप प्लॉट ज़मीनें लेंगे, अगर इन्वेस्टमेंट पर्पज़ भी रखते हैं तो भी आपको ये पाँच छः साल में आपको अच्छा रिटर्न दे देगा। तीन साल में भी आप बेच सकते हैं। जैसे सिकटौर इलाका पड़ता था पहले कि वो लोगों ने चार साल पहले आज से नौ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट था, ढाई हज़ार से तीन हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट है, वही यहाँ पे हाल होने वाला है। ये एरिया पहले कुछ भी नहीं था, अब इस समय इस एरिया में हर एक प्लॉट लगभग बिक चुका है, हर एक प्लॉट रीसेलिंग में आ चुका है और अभी भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़मीनों की खरीद फरोख्त चलती है, यानी कि ट्रांजैक्शन ज़मीनों का बहुत ज़्यादा यहाँ पे होता है। सीधे चलते हुए हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे दो रास्ते हो जाते हैं, राइट लेफ्ट। राइट की तरफ कोनी की तरफ निकल जाएगा वो सुयश इंस्टीट्यूट की तरफ, और लेफ्ट यानी कि बाएं तरफ निकल जाएगा जहाँ पे अधीरा हॉस्पिटल का वो मार्किंग किया हुआ है, ये सिकटौर। हम लोग जा रहे हैं अभी सिकटौर चौराहा ही। और ये तो कमर्शियल रोड है साठ फीट का नक्शे में, तो आपको ये रोड भी जो अच्छा खासा मिलेगा, तो आप किसी बिना चिंता के इस पर भी ले सकते हैं। कॉमर्शियल रोड है, आपको इसमें जो है कोई भी जो प्लॉट मिलेगा आप उसका कॉमर्शियल यूज़ भी कर सकते हैं। तो बिना किसी दिक्कत के हम लोग चलते हैं। थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूँगा मैं, और आपको मैं और भी वीडियो लंबा जो है मैं इसलिए लंबा रखा है ताकि आपको पूरा एरिया का टूर मिल जाए। यहाँ से दूसरी तरफ भी मैं जाके दिखाऊंगा। फिलहाल मैं जल्दी जल्दी वीडियो फॉरवर्ड कर रहा हूँ, आपको आसपास का इलाका दिखते रहे ताकि कि यहाँ पे कितना ज़्यादा जो है बसावट है लोगों की, एक कस्बा है। ये देखिए, ये रास्ता पांडे कॉलोनी की तरफ घुस जाता है, मेन रास्ता। मैं सीधे आया था, ज़्यादातर लोगों में सीधा ही लेके आता हूँ इस तरफ से, लेकिन ये रास्ता जाता है छोटा सा पांडे कॉलोनी यानी कि उपधौली की तरफ, वो भी एक रास्ता है। तो यहाँ से सीधे चलते हैं, राइट में मदरलैंड हॉस्पिटल, ग्रीन सा जो दिख रहा है वो मदरलैंड हॉस्पिटल है। और बाईपास ये जो ऊपर से जा रही है फोर लेन, इसके बगल में आपका आत्मदीप स्कूल पड़ जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे राइट में आत्मदीप स्कूल है। अंडरपास से होते हुए हम लोग सीधे चलते हैं, सामने आपको दिखाई पड़ रहा है सिकटौर चौराहा। तो यहीं से मैं वापस मुड़ जाऊँगा। प्लॉट से नज़दीकी बड़ा बाज़ार पक्का बाज़ार की तरफ लेके चलूँगा मैं दोस्तों। ये देखिए, ये है प्लॉट। हम लोग अभी यहाँ से राइट हो लिए थे इस तरफ, और अब हम जा रहे हैं लेफ़्ट इस तरफ। दोस्तों इस तरफ हम लोग चलेंगे तो हम लोग पहुँचेंगे पकवा बाज़ार। और दोस्तों मैं थोड़ा धीरे धीरे ही चलाऊँगा ताकि आपको यहाँ से चीज़ें बहुत ज़्यादा आप लोग गए नहीं होंगे, इसके लिए यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा रास्ते हैं आगे बढ़ते हुए, जैसा आपको दिख ही रहा। यहाँ से हम लोग जब चल रहे हैं तो हम लोग चल रहे हैं डांगी पार की तरफ। अभी हम लोग शुरुआत में थे उपधौली से शुरुआत में पड़ता है, फिर उसके बाद थोड़ा सा सेमरा जंगल अयोध्या प्रसाद जिसको बोलते हैं वो इलाका, डांगी पार इलाका अब यहाँ से शुरू हो चुका है। तो हम लोग सीधे चल रहे हैं। देखिए यही रोड आपको ले जाती है डांगी पार की तरफ, और सीधे अगर चले जाते हैं तो बंदे की तरफ चलेंगे, लेकिन हम सीधे बंदे की तरफ नहीं जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे भी रोड है, राइट में जा रही है, ये भी आपको रोड ज्वाइन कर देगी सीधे आत्मदीप स्कूल के थोड़ा पहले। तो आपको ये जहाँ पे रोड की कमी नहीं है। यहाँ पे फिर मैं आपको दिखा रहा हूँ ये कॉर्नर प्लॉट जो आपको दिख रहा है ये मेरा है, ये मेरा है। मेन रोड पे और कॉर्नर पे प्लॉट है। ये मस्त सा यूकेलिप्टस का पेड़ उगा हुआ है। यहाँ से सीधे चलते हैं। आप देख ही रहे हैं कि जो लोग हैं यहाँ पे अच्छे खासे रह रहे हैं, और ऐसी जगह पे अच्छा फ़ायदा ये होता है कि थोड़ी सी ज़्यादा ज़मीन ले लीजिए शहर के मुकाबले, और अच्छा खासा घर बनवाइए। और यकीन मानिए रहने का असली मज़ा इसी जगह पे है जहाँ पे आप बिना ट्रैफिक के, बिना किसी भीड़ भाड़ के आप हर सुविधा का आनंद उठा सकते हैं और रहने का मज़ा भी ले सकते हैं।
किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होती है, यहाँ पे लाइट पूरा रहती है। ये मेरा दूसरा प्लॉट उत्तर पूरब का कॉर्नर, देखिए ये भी कॉर्नर प्लॉट है और ये जो एरो है वो दूसरा रास्ता है और सीधे चल रहे हैं हम। दो प्लॉट आपने मेरे यहाँ पे देख लिए, तो यहाँ से हम लोग सीधे चल रहे हैं, देख रहे हैं उत्तर पूरब का कॉर्नर वाला प्लॉट था वो दोस्तों। और ये सीधे चलते हुए मैं आपको ये बता रहा था कि यहाँ पे किसी सुविधा की कमी नहीं है। दोस्तों मैंने अपने जो वीडियो के पीछे से हो जो NaapJokh लिखा हुआ आता था बहुत हल्का सा, वो मैंने हटा दिया आप लोगों की डिमांड पे। मैं लिखता इसके लिए था क्योंकि कुछ लोग वीडियो को थोड़ा सा बड़ा करके उसको क्रॉप करके यानी कि वीडियो अब दोबारा अपलोड कर रहे थे। राइट साइड में देखेंगे यहाँ पे डांगी पार का जो प्राथमिक विद्यालय है वो आता है और इसके लिए मैं यहाँ पे एक वाटर मार्क टाइप का डालता था, लेकिन आप लोगों की रिक्वेस्ट पे मैंने वो हटा दिया है, आप लोगों के आदेश पे, ना कि आपके लिए रिक्वेस्ट पे। तो यहाँ से सीधे चल रहे हैं और यहाँ से पकवा बाज़ार का रास्ता है। अगर हम सीधे चले जाते हैं, यहाँ पे देख रहे हैं एक लेफ़्ट जाता है और एक सीधा जाता है, तो हम लोग यहाँ से लेफ़्ट जा रहे हैं। सीधा जाएंगे तो हम लोग पहुँच जाएंगे बंदे पे कुछ ही दूरी पे, और यहाँ से हम लोग लेफ़्ट हो जाते हैं। तो देखिए ये हम लोग लेफ़्ट हुए तो हम लोग जा रहे हैं पकवा बाज़ार की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो मैं थोड़ी देर में अब ख़त्म करूँगा। आपने पूरा, आप लोगों ने पूरा वीडियो देख लिया। अच्छा प्लॉट है, बहुत ही मस्त जगह पे प्लॉट है, वो प्लॉट जल्दी रुकेगा नहीं, आप लोग उसको मेरे थ्रू ले सकते हो और रेट आप चेक कर लीजिएगा ऑनलाइन सभी जगह से। ये है पेट्रोल पंप, यहाँ पे रीता पेट्रोल पंप, बहुत ही अच्छा इलाका है, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। नज़दीकी आप मार्केट देख रहे हैं, कई गांव का बड़ा मार्केट है ये दोस्तों, कई एरिया का बड़ा मार्केट है। यहाँ पे ज़मीनें बहुत महंगी, पहले तो खाली ही नहीं मिलेंगी आपको। कुछ दिन पहले मैंने यहाँ का, तीन महीने पहले मैंने पकवा बाज़ार पे मार्केट में एक दुकान का वीडियो डाला था, बिक रही थी, वो भी बिक चुकी है। यहाँ से सीधे आपको पकवा बाज़ार दिख रहा है दोस्तों। अब वीडियो खत्म करने का समय आ गया है। मेरा वीडियो जरूर देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों, NaapJokh से जुड़े रहें। धन्यवाद।